अच्छा, अस्थमा वाले कितने ऐसे हैं, अस्थमा कफ एलर्जी वाले जिनको फायदा हुआ है यहाँ आकर के हाथ उठाना। दमा से लोगों का दम निकले जा रहा, लोग बोलते अरे दमा की दवाई तो जिंदगी भर नहीं छूटेगी। कफ, कोल्ड, अस्थमा, दमा, खांसी, खुर्रा। हा? ए, एक पीछे माताजी खड़ी खड़ी हो, मोटी सी <laughs> बहन जी, माताजी नहीं बहन जी। हाँ,
हेलो स्वामी जी, मैं अनीशा हूँ।
ये दोनों बहनें बड़ी तगड़ी तगड़ी खड़ी हो दोनों। ये तेरे को इसको हालात ये थी, ये दोनों ये दोनों बीच से दौड़ के आओ, दोनों दोनों की दोनों। ए रुको रुको, साथ दौड़ो। <laughs> एक बार जोरदार ताली बजा दो इनके लिए। ये इतने तगड़ी है <laughs> ये तो दौड़ के यहाँ पहले ही पूछ गई। कुछ सोच रहे होगे ये इतनी तगड़ी, ये तगड़ी नहीं अब सच में तगड़ी हो गई है। एक दिन मेरे से मिली है सात आठ दिन पहले, स्वामी जी मैं मोटी नहीं हूँ। <laughs> ये तो शरीर ऐसे ही मोटा हो गया, इसको ठीक कर लेंगे <laughs> ठोक ठाक करके। और कितना वजन कम कर लिया बेटा? माइक दो इसको।
बारह किलो कम हुआ।
बारह किलो कम कर लिया, दौड़ के आई है एकदम फटाक से। हा? चलो जोरदार ताली हो जाए। इसका नाम है वनीता और इसका नाम है अनीशा।
वनीता।
ये अनीशा और वनीता की जोड़ी बहुत जोरदार है। <laughs> ये दोनों बहनें ये जब आई थी, अब इसका ये जो है ना पूरा ढीला हो रखा है, कम से कम आते नहीं थे पहले, और अभी कम से कम ये तो भाई होता तो अभी खींच के दिखा एक साइड से, ये देखो इसके अंदर Swami Ramdev घुस सकता है, इतना <laughs> आधा ढीला हो गया है।
स्वामी जी ये कपड़े आते नहीं थे, टाइट थे।
<laughs> इतना एक फीट ढीला हो गया इसका, सच्ची कमर एक फीट ढीली होगी इसकी। इंचेज इंचेज कम से कम बारह इंच लॉस हो गए। मोदी जी का तो छप्पन इंच का सीना है या नहीं है, इसका जरूर साठ इंच का है। <laughs> कमर इसकी बारह इंच कम से कम ढीली होगी और बारह किलो वेट कम कर लिया इसने। और ये ये जो बेटी है ना, इसको कितने साल से पीरियड नहीं आते थे बेटा?
तीन साल से,
तीन साल से पीरियड नहीं आते थे। यहाँ के कितने दिन में आ गए?
तीन दिन में।
तीन दिन में आ गए। ये लो जोरदार तालियां बजाओ।
स्वामी जी मैं एक बात बताना भूल गई थी उस दिन, कोरोना के वक्त मुझे एलर्जिक अस्थमा था, तो उसके चार चार पंप चालू थे, <laughs> चार अलग अलग पंप चालू थे।
हाँ, चार पंप। ये मेडिकल स्टाफ है खुद, और इसको पता है कि पंप अच्छा नहीं होता, लेकिन उसके बिना चल नहीं पाती थी।
तो वो यहाँ आके मेरा पूरा छूट गया, मैं एक भी दिन वो दवाई को हाथ भी नहीं लगाई।
और तेरा लंग कितना डैमेज हो गया था कोरोना में?
और टाइप टू ये था मेरे को, लंग फैटी लीवर था,
फैटी लिवर नहीं, लंग भी कोरोना में काफी लंग डैमेज हुआ ना,
लंग मतलब नहीं, वो कुछ हुआ नहीं था, पर वो बोल रहे थे कि आपको हो सकता है, आपका फैटी है तो आप।
फैटी लिवर और चार चार पंप।
चार पंप, बताओ अब एक भी नहीं लेना।
कुछ भी नहीं।
और वेट कितना कम हुआ?
ग्यारह किलो।
ये ग्यारह, ये बारह, ये छोटी है, ये बड़ी है। तो छोटी वाली ज्यादा तेज है, दौड़ती है पूरी।
स्वामी जी ये है ना, मेरे को कमर का दर्द है ना, तो भागते आऊंगी तो नीचे ऊपर है तो फिर से फिर से गिर जाऊंगी। इसलिए मैं बोला धीरे से चलो।
हाँ, लेकिन चार पंप लेती थी, चार, बताओ बंद हो गए। और क्या क्या ठीक किया? और पीरियड जो है जो तीन साल से बंद थे। ये पूरा एनवायरनमेंट यहाँ का ऐसा है। और जो सारे उपचार देते हैं आपको, सारे जो पंचकर्मा षटकर्मा सारी चिकित्सा, फिर आहार देते हैं यहाँ। एक बहन कल आई, मैंने स्वामी जी आप खाने को बहुत कम देते हो। <laughs>
स्वामी जी हम आए तब से आए तब से लिक्विड डाइट और फास्टिंग पे ही है।
मैंने कहा तुमको कोई दिक्कत?
नहीं, कुछ भी नहीं, अच्छा लगता है।
अच्छा, और फ्रेश लग रहा।
और फ्रेश लग रहा है।
तो मैं यहाँ कहता हूं हम यहाँ खाना सच में देते ही नहीं है, हम यहाँ खाली जिंदा रहने के लिए खाना देते हैं। <laughs> जिंदा रहने के लिए खाना देते, औष उपच औषध के रूप में खाना देते हैं। यहाँ आहार हमारा उपचार है। क्या है बोलो? आहार हमारा तो पहले बहुत खा रखा है, बैलेंस करते हैं थोड़ा।
उपचार है।
<laughs> और और क्या क्या ठीक किया था तूने तो?
मेरा कमर दर्द था, मैं चल नहीं पा रही थी, इधर आने के बाद चलने लगी। अभी यहाँ से वहाँ भागती रहती हूँ, सब जगह घूमते पैदल।
हाँ, अब कितने दिन रहना है?
ये पूरा महीना है, एक अप्रैल तक।
<laughs>
स्वामी जी आते वक्त ही हमने पचास दिनों का करवाया था। मैं बोली जब जितना ज्यादा होगा उतने दिन का करवाएंगे। पचास दिन की एंट्री मिली थी, पचास दिन करवा लिए थे मैंने।
तो अब ये क्योंकि इन दोनों को बहुत पतला करके भेजना है और इनके ऊपर सब उपचार चल रहे हैं, स्नेहन, स्वेदन, अभ्यंग, मिट्टी लेप भी लगाती हो?
हाँ हाँ, आप बोले उस दिन से हमारा चालू हो गया। अभी मिट्टी पुल भी चालू है, उसमें जा रहे हैं।
<laughs> मिट्टी फूल में
स्ट्रेच मार्क
देना इसको।
स्ट्रेच मार्क्स थे इधर सब, जो पेट पे वगैरह सब, वो प्रेगनेंसी के बाद होता है ना,
पेट पे
हाँ,
तो फिर मैं मिट्टी लेप लगा रही हूँ ना, वो पूरा चला गया, पूरे
निकल गए
ये लो,
पूरे निकल गए। अभी सिर्फ दस टक्का बीस टक्का बाकी है।
ये ये जो प्रेगनेंसी के बाद पूरी लाइनिंग हो जाती है।
हाँ, वो मोटे भी ना उस, हाँ अभी तो पूरा कम हो गए, दिखता ही नहीं।
और हम लोग मोटे हैं तो और ज्यादा हो गए थे, कम हो गए अभी। इसका तो पूरा गए।
सब बोलते अरे ये तो तेरे को कुछ भी नहीं, चले गए, पहले तो इतना बड़ा था।
मम्मी पापा ने देखे थे ना तो वो बोल रहे गए पूरा।
हाँ, तब मम्मी पापा भी खुश हैं, ये भी खुश हैं कि हमारी बेटियां जो है एकदम हल्की फुल्की। पहले कितनी थी शादी से पहले?
मम्मी से
क्या शादी से पहले मेरा साठ किलो, साठ।
शादी से पहले वजन कितना था? कितना? साठ। और अब कितना हो गया था?
मेरा चालीस किलो था,
चालीस किलो। और अब
अब एक सौ बीस है।
<laughs> ससुराल का माल लग गया।
स्वामी जी ससुराल ज्यादा रहती नहीं थी, मैं जॉब के लिए बाहर रहती थी।
हाँ उसको ना
जेनेटिक है, खाने की जरूरत नहीं स्वामी जी, वो ऑटोमेटिक पानी भी लग जाता है। <laughs> एक दिन एक दिन कमजोरी आया, आ, हमें ना डॉक्टर ने बोला एक दिन कमजोरी आया, आप खाना थोड़ा तो खा लो। एक दिन सुबह सिर्फ चपाती दिए, दो किलो बढ़ गए।
<laughs> एक चपाती खा के दो किलो वजन बढ़ गया,
फिर से वो रिटर्न करना पड़ा।
वो तीन दिन लगे नीचे करने।
नीचे लगे तीन दिन, इसलिए खाती नहीं है ये।
नहीं, हम लोग खाते नहीं थे तो कुछ
हम
तो अभी तुमको वाटरमेलन मिलेगा, कभी ऐसे कमजोरी लगे तो वाटरमेलन अभी मंगवा देंगे ना।
हाँ हाँ जल्दी मंगवाई।
चलो भाई, इन दोनों जो बेटियों के लिए तो जोरदार, वनीता और अनीशा के लिए।
हाँ स्वामी जी, मेरी मम्मी मेरे से बहुत गुस्सा है, बोल रही मेरा कुछ बोलती ही नहीं।
कि मम्मी के कारण हम यहाँ।
हाँ,
मम्मी के वजह से हम योगा करने लगे।
नाम नाम क्या है मम्मी का?
मम्मी का निशा देवी शंकरराव गिरी,
कितना है उनका वजन?
उनका वजन तो नॉर्मल साठ ही है, पर उसका पहले यानी प्रेगनेंसी के बाद उसका भी हमारे जैसे हुआ था, पर शुगर होने की वजह से उनका वेट कम हो गया।
साठ ही किलो है। और फिर अब योग करती है।
योग
वो पक्की भगत है, माता ही मेरी भगत है। Swami Ramdev आज जहां भी है, इन माँ बहन बेटियों के वजह से आप सबको मेरा साष्टांग प्रणाम।
और
सच्ची बोलता हूं, ये मेरी पक्की प्रचारक हैं, है, मेरे दुश्मन भी बड़े खतरनाक हैं, लेकिन माताओं बहनों का इतना मुझे आशीर्वाद है, है? और सब तो इनकी माँ ने बेटा बोले जाओ तुम स्वामी जी के पास जाओ, और दोनों अकेली आई है यहाँ पर, पति इनके वहीं पर हैं,
हाँ स्वामी जी, हाँ पति उधर है, अभी लेने के लिए आने,
हाँ, लेने के लिए आ रहे,
लेने के लिए आने वाले
आने वाले।
उसके लेने के लिए आ रहे।
<laughs> इसको छोड़ने के लिए आप लेने के लिए आएंगे बात।
स्वामी जी मम्मी है ना, तो दो हज़ार आठ
ए सब योग करो, तुम तो ऐसे बैठ गए हैं, देख रहे हो, आश्चर्यजनक।
आठ नहीं आठ सात से ना योगा करने लगी।
हाँ,
आ, वो ऑफिसर है, केंद्र प्रमुख है हमारे उधर, तो उसका जो ट्रांसफर हुआ ना तो उसका योग छूट गया, तो उस टाइम पे उसका शुगर बहुत बढ़ गया, साढ़े सात सौ शुगर हुआ था मम्मी का ट्रांस।
उसके बाद में
हाँ हाँ
साढ़े सात सौ शुगर,
गैंग्रीन हो गया था पैरों में।
गैंग्रीन,
हाँ पाँच साल पहले उसकी पैरों,
हाँ, एक रात में तीन उंगलियां निकालनी पड़ी पैरों की।
तीन उंगलियां काटने पड़ गई।
हाँ, उसके बाद से मम्मी योगा हर रोज करती है, छोड़ती नहीं, कुछ भी हो, कहीं भी हो, किधर भी हो, वो
हाँ
अब कैसी है तुम्हारी मम्मी?
करती है करती एकदम फिट।
एकदम नॉर्मल हो,
तो वो हमसे दोनों से गुस्सा थी, आप लोग स्वामी जी से मिले पर मेरे बारे में बात नहीं की आप लोगों ने, ये मत करो, मैंने बोला ना आप लोगों को, आप मेरी वजह से गए हो ना तो मेरी भी बात करो।
ये लो। हाँ हाँ, तो देखो मम्मी की उसको लगा कि अब तो एक अंगुली कटी है, कहीं पैर ना कटे और जीवन संकट में ना पड़ जाए।
इंसुलिन चौसठ था मम्मी का, पूरा बंद हो गया।
चौसठ इंसुलिन मम्मी का।
हाँ, चौसठ पॉइंट दे रहे थे, सत्तर चौसठ। अभी इंसुलिन कुछ भी नहीं ले रही, दवाई भी पूरी बंद कर दी है।
दवाई भी बंद कर दी, इंसुलिन सिर्फ आपकी दवाई ले रही।
और जहाँ भी डॉक्टर के पास जाती बोलती है मैं अभी Yoga करती हूँ, मैं पूरी फूटी, मुझे कुछ नहीं हुआ है।
ये लो, घर बैठे बैठे मम्मा ठीक हो गई है। साठ इंसुलिन माँ का ठीक। हाँ? अभी अभी चलो
उसको आने का था स्वामी जी, उसको आने का था, पर उसका स्कूल चालू हो गया ना, तो वो बोले अभी नहीं होगा, अगली बार।
चलो उसको आशीर्वाद। अब इधर मुंह करके और एक मिनट से शुरू करो, और जो पुराने कर रहे हैं वे टकटकी लगा करके देखो, तो थोड़ी देर में जो रोशनी है उसको चीरती हुई तुम्हारी आंखों की रोशनी सूरज तक पहुंच जाएगी और एकदम धवल पूरा शुभ्र रूप सूर्य का तुम्हें दिखेगा। सूर्य का त्राटक, जलनेति, सूत्रनेति, त्रिफले से आईवास, अक्षी तर्पण, Kapalbhati प्राणायाम आंखों के पॉइंट के साथ, और साथ में Anulom-Vilom प्राणायाम। लंबा त्राटक करना हो तो हम Anulom-Vilom के साथ भी करा देते हैं। ओम स्वस्ति पंथा मनुचरेम सूर्या चंद्रमसा विवह पुनर्दधता घ्नता जानता संगमे मही। Anulom-Vilom या Kapalbhati के साथ। जिनका लंबा अभ्यास नहीं है तो एक बार देखा सूरज और एक मिनट के बाद आंखें थक गई तो फिर थोड़ा सा आंखों में पानी सा आ जाता है, तो फिर आंखों में और ऊर्जा आ जाएगी, फिर दोबारा आंखें खोल के देख लेना। Kapalbhati Anulom-Vilom के साथ पूरी एकाग्रता पूर्वक ऐसे सूर्य का त्राटक करना। एक सूरज बाहर है, दूसरा तुम्हारे भीतर है। सूरज चांद सब भीतर है, गंगा यमुना सरस्वती राम कृष्ण बुद्ध महावीर तुम्हारे भीतर है, सारा ब्रह्मांड तुम्हारे भीतर है। यही योग की शक्ति है, यही योग की महिमा है, यही योग का सिद्धांत है, यही योग का सत्य, परम सत्य है। और हमने माइनस टू पॉइंट फाइव से लेकर के और प्लस टू फाइव तक का अलग अलग तरह का आंखों का चश्मा सात से पंद्रह दिन में लोगों का हटाया है। ये भी बड़ी बात है। ये जब मैं प्रारंभ में योगाग्राम में आया था तब से ये कार्यक्रम चल रहा है।
त्रिफला से आईवास, जलनेति, सूत्रनेति, अक्षितर्पण और आंख की औषध, आमल के रसायन, सप्तामृत, लो, मुक्ता शक्ति, मोती पिष्टि, वसंत कुसुमाकर रस, राज रस। चलो ऐसे एक दो मिनट से ऐसे शुरू करना और एक दो मिनट से शुरू करके धीरे धीरे आंख नाक से थोड़ा पानी भी आएगा शुरू शुरू में करोगे तो। अब मैंने भी बीच में छोड़ दिया था, अब दोबारा से शुरू हो गया तुम्हारे साथ साथ। ऐसे एक बार ऐसे देखा, फिर आंखें बंद कर लो आप। चलो अब मंच की तरफ देखो और आंखें बंद करके आज्ञा चक्र में सूर्य को देखो, तो आपको अंदर भी ऐसे ही सूर्य दिखेगा जैसे बाहर देख रहा है। ये ध्यान हो जाएगा आपका अपने आप। अंतःज्योत जग जाती है। इसको अंतः प्रज्ञा कहते हैं, इसको आत्म ज्योति कहते हैं, इसको ब्रह्म ज्योति कहते हैं। तपश्रद्धे ये उपवसन्ति अरण्ये शांता विद्वांसः भैक्षचर्यं चरन्ताः सूर्यद्वारेण ते विरजाः प्रयान्ति यत्रामृतः पुरुषो हि अव्यात्म। ऐसे सूर्य का अंतः दर्शन हो जाता है। आत्म ज्योति ब्रह्म ज्योति में प्रतिष्ठित होकर के, जैसे प्रारंभ में मैंने ध्यान पूर्वक योगाभ्यास प्रारंभ कराया था, ऐसे ध्यान पूर्वक Pranayama करना, ध्यान योग, संकल्प सिद्धि, संकल्प समाधि, और इसमें सारे रोग, सारे विकार, सारे दोष दग्ध बीज हो जाते हैं, निर्बीज हो जाते हैं। आपको जो मैं कह रहा था, सब अच्छे बीज सद्विचार, सद्भावों के, सद्गुणों के, सत्कर्मों के जागृत हो जाते हैं और सारे दुर्विचार, दुर्भावनाएं, दुर्गुण, दोष, अज्ञान, अश्रद्धा, अकर्मण्यता, सारे भीतर का अधर्म, रोग, पाप, दोष, दुर्गुण सब नष्ट हो जाते हैं। ऐसी भाव चेतना से आप योगाभ्यास किया करो। Bhastrika Kapalbhati अथवा Anulom-Vilom, ऐसे ही ध्यानपूर्वक करना और इससे आपकी सारे असाध्य रोग भी दूर हो जाते हैं। ये तो दो चार रोगों के बारे में मैं पूछ लेता हूं यहाँ। शेष अभी यहाँ दस तरह के पेय की व्यवस्था करवा दे रहे हैं। दिव्य पेय, गिलोय, सर्वकल्प, अर्जुन की छाल, मेधाक्वाथ, पंचामृत पेय, जीरा धनिया सौंफ मेथी अजवाइन, और पित्तहर पेय जिसमें जीरा धनिया सौंफ के साथ गुलाब और मुलेठी, फ्रेश गुलाब और मुलेठी, इनका पानी भिगो करके। जिनको ऑटोइम्यून डिजीज है, एम एन डी है, S L E M S autoimmune disease, बहुत ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम्स है, उनको इम्यूनोग्रिड पे गोखरू का पानी, और जिनको कोलाइटिस है बिल्वोरेला बिलवेला पे, ऐसे दस तरह के हमने पेय आपके लिए तय किए हैं और इसकी सारी व्यवस्था करा के आज जितना बन पाएगा आज, बाकी सब कल से व्यवस्थित करा के दिन भर यही पीना है सबको। जो स्वस्थ व्यक्ति हैं वो सामान्य पानी पी सकते हैं, बाकी वो भी थोड़ा थोड़ा कोई भी पी सकते हैं। स्वस्थ व्यक्ति सादा पानी पीने की छूट है उनको। तो करीब दस तरह का आहार और दस तरह का पेय ये सबको उपलब्ध रहेगा। और फिर साथ में दस तरह की यज्ञ थेरापी, और फिर दसियों तरह के अलग अलग प्रकार के पंचकर्मा षटकर्मा के, मेड थेरापी, वाटर थेरापी के, उसमें भेद हैं। फिर एक एक में बस्ती है तो दस प्रकार की, मसाज है तो दस प्रकार की, शिरोधारा है तो दस प्रकार की, ऐसे भेद प्रभेद होकर के करीब सैकड़ों प्रकार का आपका ये उपचार देते हैं आपकी आवश्यकता के अनुसार। बीमारी ने चारों तरफ से घेर रखा है तो हम आक्रमण भी चारों ओर से उसके करते। शत्रु जितना प्रबल है हमारा आक्रमण भी उतना ही प्रबल है उसके ऊपर है। मैं दिन भर एक मिनट के लिए भी सोता नहीं हूं। आप शायद हो सकता है दोपहर को घंटा आधा घंटा मार लेते होंगे आंख, कोई सो जाते हैं, बोले बारह एक से तीन के बीच में थोड़ा आधा घंटा कर लिया करो, तो थोड़े से कमजोर से हैं, कोई बात नहीं। मैं एक मिनट भी विश्राम, मैं जब गुरुकुल में पढ़ता था तब से, आज से करीब चालीस साल हो गए, मैंने दिन में विश्राम नहीं किया है और एक दिन भी छुट्टी नहीं की है। No holiday, every day is holiday. खुश रहता हूं, मस्त रहता हूं। अच्छा, हॉलीडे करके क्या करते हो तुम? खुशी तो मनाते हो, बीवी बच्चों के साथ कोई इंटरटेनमेंट करके, कभी सोनी टीवी देख करके। <laughs> कभी कुछ करके। तो हम क्या करते हैं, हम काम करके खुशियां मनाते हैं, काम में आनंद है हमको ऐसे। और मैं तो सौ साल तक ऐसे ही रहने वाला हूं जैसे तुम्हारे सामने बैठा हूं। जो मुझे पच्चीस तीस सालों से जानते हैं, उससे पहले कम लोग जानते थे। हम तो एकदम अनजान सी जगह से आए हैं, कोई जानता ही नहीं था हमको, कौन जानेगा। अनपढ़ माँ बाप के घर में पैदा हुए, धूल भरी गली में खेले ऐसे ही। दस साल तक तो कपड़े नहीं पहनते थे, ऐसे नंगे घूमते रहते थे। <laughs> क्या पहले कोई दस साल दस बारह साल के बच्चों को कोई टोकता ही नहीं था, नंगू नंगू। आजकल तो चिढ़ाने लगते, छोटे छोटे बच्चे पांच पांच लेयर कपड़े पहनते। <laughs> ऐसे हम तो भाई, लेकिन देखो निष्ठा होनी चाहिए ऐसे जैसे गुड़िया है। इसके लिए जोरदार ताली बजाओ दोनों बच्चों के लिए। पक्का अपना योगाभ्यास करते हैं, टोकना नहीं पड़ता। और ये चौहत्तर साल वाली बहन जी इधर आओ। ए चौहत्तर साल वाली बहन जी, समाधि लग गई इसकी, इधर आ, ध्यान लग गया उसका। हा? ये चौहत्तर साल की है, थोड़ा सा दाएं घुटने में हल, इधर आ, इधर मेरे पास आ, तेरे को आशीर्वाद देने के लिए बुलाया। चौहत्तर साल की है, बाकी इनका पूरा ग्रुप है, मैंने कहा पूरा योग वाला गैंग है ये। और ये बहन जी इतनी मस्त रहती है, घुटने में थोड़ा दर्द है वो ठीक कर देंगे। हाँ, कहाँ से हो बहन जी? दिल्ली से। हाँ, चौहत्तर साल की हो गई अम्मा, लेकिन एकदम फिट है। थोड़ा सा घुटने में दर्द है, उसके लिए पीड़ानील, ऑर्थोग्रिड, स्पिरुलिना सब दे दिया मैंने, और ठीक हो जाएगा। सौ साल तक आपको ऐसे ही रहना है, आपका सौवां साल यही मनाएंगे। <laughs> चलो, हाँ? ये चौहत्तर साल की है, एकदम मस्त है, खुश है, हा? और अब योग और ज्यादा और ज्यादा व्यवस्थित तरीके से करो तो सौ साल तक तुम बीमार ही नहीं हो सकते। कितने साल तक? बाकी पैंसठ पैंसठ में बहुत है यहाँ, सत्तर में पैंसठ के पैंसठ छियासठ के खूब है, सतहत्तर साल के बाबा जी मस्त है एकदम। और तेरी बीवी कितने साल की है? है कितनी की है? हाँ सच्ची बात है, इधर आ, इसके लिए तो जोरदार ताली बजाओ भाई। मैं तो सोच रहा था ये चालीस एक की है, ये साठ की हो गई है। तभी मैं मुझे पता ही नहीं करा था तेरा हस्बैंड इतना बैंडता रहता है। वो बहुत बोलता है इसका हस्बैंड, और बड़ा खुश है कि मुझे इतनी अच्छी बीवी मिली है, अब उसको इधर उधर देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती। <laughs> क्योंकि जब जिधर देखता है, मतलब पत्नी जो है ऐसी लगती है कि अभी ब्याह होकर के नई नई आई है, इससे अजीब को दिखती नहीं है। ऐसा पत्नी भक्त भी होना चाहिए सबको है। <laughs> तो खैर हंसी मजाक की बात है, लेकिन ऐसा होना चाहिए। <laughs> तो देखो साठ साल में ऐसे फिट है, एकदम मस्त है। लोग मर गए जी, बुढ़े हो गए। जब मैं किसी की उम्र पूछता हूं पचास साल, चौवन साल, और मैं अपने साथ उसकी तुलना करता हूं तो बुढ़े लगते हैं। मैंने कहा तुम ऐसे कैसे हो गए, मैं भी तुम्हारी जितना ही हूं। मैंने कहा हूं क्या आप इतने बड़े हो गए हो? अरे तुम ऐसे ही रहोगे, योग करोगे तो बीमारी बात छोड़ो। हाँ खैर, तो ये तो मैंने बी पी शुगर आदि की बात की। तो बड़ी बड़ी बीमारी भी जिन्होंने ठीक कर रखी, खड़े हो ना, क्या ठीक कर रखी हो, तो बहुत देर से हाथ खड़े कर रहे हैं भाई। हाँ
मेरे को एसिडिटी थी सर करीब चौबीस पच्चीस साल से,
चौबीस पच्चीस साल से एसिडिटी, ये वात पित्त कफ यही मूल है सब बीमारियों के। हाँ
और वो करीब चार दिन से ठीक हो गई थी जी।
चार दिन से ठीक होगी। क्या नाम है,
राजेंद्र बडोला, लखनऊ से।
कहां से हो? लखनऊ से। ये लो पच्चीस साल की एसिडिटी,
बाईस साल से मेरी कमर में दर्द था सर,
हाँ
और कल स्वामी जी ने ठीक कर दिया।
ठीक कर दिया, क्या बात है। कौन से स्वामी जी ने ठीक कर दिया? इधर बैठे हैं।
ये
अच्छा ये एक्यूप्रेशर करते हैं हमारे सारे सन्यासी, जोरदार तालियां बजा दो भैया। इधर बैठे हैं, हाँ, समर्पण देव जी, ओम देव जी, सब लगे रहते हैं हमारे सारे सन्यासी सेवा में।
सर
हाँ।
सर पैंतालीस साल से मेरी नाक बंद थी।
पैंतालीस साल से नाक बंद थी।
जी सर।
उम्र कितनी तुम्हारी?
मेरी छियासठ साल।
बचपन में बंद हो गई थी, बंद बंद में शादी हो गई।
जी सर। हाँ सर।
<laughs>
और डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए कहा था, मैंने नहीं करवाया।
हाँ तो यहां खुल गई।
ये करीब साल भर पहले खुली सर।
ये लो छियालीस साल पुरानी नाक खुल गई। <laughs> ये ये है लाभ।
मैं मैं दो हज़ार चार में आपका पहला कैंप हुआ था सर लखनऊ में।
हाँ एस के गर्ग साहब ने करवाया था वो वो जहाँ अभी तो मायावती जी की जहाँ मूर्तियां लगी हुई है ना, हाँ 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 काशीराम पार्क में
जी सर। जी जी उसी में हुआ था, काशी काशीराम पार्क में। जी सर। तो उस उसमें
बहुत बड़ा मैदान, पूरा खचाखच बना हुआ था।
उसमें जगह ही नहीं थी सर। तो वो पहला कैंप मैंने अटेंड किया था आपका सर। उसके बाद मैं लगातार आपके टी वी से जुड़ा हूँ सर।
ये लो बीस बीस पचास पचास छियालीस छियालीस साल पहले पुरानी बीमारी ठीक कर ली
जी सर। और सर वो मेरी पत्नी आई हुई है सर, इनको डिप्रेशन है बहुत ज़्यादा,
ना, वो भी ठीक हो जाएंगे। कहाँ है वो? हा? वो भी ठीक हो जाएंगे, चिंता मत करो। हाँ ना ना करेंगे करेंगे, वो भी ठीक हो जाएगी।
कुछ नहीं करती हैं सर, सोती रहती हैं।
ना ना कोई बात नहीं, जाग जाएगी। <laughs> उनको ऐसे ही बोला करो, पॉजिटिव पॉजिटिव बोला करो उनको। हाँ ठीक है, वो भी ठीक हो जाएगी। इधर दूसरे क्या मैं बोलना चाह रहे, करो सब लास्ट अपना अपना अभ्यास करो।
स्वा, स्वामी जी के चरणों में परिवार सहित मेरा वंदन। स्वामी जी, मैं अपनी वाइफ को लेकर के आया था यहाँ और मैं भी इनके साथ आया था। मेरा वेट जो दो तारीख को हम आए और तीन तारीख की शाम, चार तारीख की सुबह मैंने अपना वेट किया था। पहले मेरा बहत्तर किलो तीन सौ ग्राम था, लेकिन तीन तारीख को जो चार तारीख की सुबह जब मैंने चेक किया तो मेरा अड़सठ हो गया।
हाँ,
वो मेरी वाइफ को मालूम है जो व्हील चेयर पर बैठी है।
तो पत्नी के पत्नी को लेके आए थे, खुद भी ठीक हो रहे हैं। और और पत्नी का क्या हाल है,
इनका इनका थोड़ा चिंता का विषय हो रहा है, क्योंकि इनको फाइब्रोसिस है, पहले रिमेटॉइड आर्थराइटिस था, हाँ जी लंग फाइब्रोसिस।
क्या है इनको? लंग फाइब्रोसिस है ना, तो ठीक होगा, क्यों चिंता के क्या विषय है?
चिंता का विषय साहब ये हो रहा है कि एक तो ये ऑक्सीजन पे रहती हैं।
हाँ
अभी आपका बहुत अच्छा ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन समस्या ये आ रही है कि जैसे हम पंचकर्मा के लिए कहीं भी जाते हैं तो वहाँ दूसरे लोग भी खड़े रहते हैं और वहाँ दो घंटे लग जाते हैं। दो घंटे में इनकी सांस उखड़ जाती है। एक दिन ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ गई, फिर मुझे वापस ले जाना पड़ा।
हाँ,
कल फिर मैं आया।
कोई नहीं, अभी जो है ना, जो डॉक्टर साहब जो ऐसे इमरजेंसी पेशेंट होते हैं ना, उनको वेट मत करवाया करो। बाकी तो अपना ठीक है, Pranayama कर लेंगे, वेट करते करते एक्यूप्रेशर कर लेंगे। तो ऐसे जो क्रिटिकल पेशेंट उनको पहले करवा देंगे, है ना, ऐसी व्यवस्था।
दूसरा स्वामी जी एक चीज़ और है।
लंग फाइब्रोसिस ऐसा होता है, फेफड़े में ना लोथड़े जैसे हो जाते हैं, ऑक्सीजन एब्जॉर्ब नहीं करते, ये ठीक होता है लेकिन।